नमर्दी के लिए हीरा बसन और सोना बसन वाला नुसका तो दोस्तों आपने हीरा बसन मकर धवच और सोना बसन तीनों एक एक ग्राम ले लेना है मकर धवच को आपने दोस्तों खरल में डाल कर उसकी रगडाई करनी है डेली 6-8 गैंटे पूरे 3 दिन तर उसकी चमक खत्म होने के बाद आपने दूसरे गड़कों को हीरा बसन और सोना बसन को खरल में डाल कर मिला लेना है चैसे खरल करने के बाद पान के पत्तों का रस निकाल कर पान के पत्तों के रस में आपने डेली 6-8 गैंटे तक लाजमी इसकी गुटाई करनी है तो दोस्तों पूरे साथ दिन पान के पत्तों के रस में इस दवा की उठाई करने के बाद आपने इसकी गोलियां त्यार करने के बाद शाय में सुखा कर एर टाइट डिबी में बंद कर लेना है खाने का तरीका एक गोली सुखे एक गोली शाम को मख्षन, मलाई या शहद के साथ आपने सेवन करना है दवाई ये गोली खाने के बाद उपर से दूद पीना है तो दोस्तो इस दवाई के सेवन से कुछ दिलों में आपके श्रीर में नई जान आपको आती हुई दिखाई देगी आपके श्रीर में नई जाना आएगी कुछ दिलों में आपकी नमर्दी शूमंतर होने लेगी इस दवाई के पूरे रिजल्ट लेने के लिए आप परहेज जरूर करें परहेज में खटाई मिठाई, खटी तली चीज़ें, फास्ट फूड, बेकरी, नौन वेज, अलकोहल, चाए और कॉफी का प्रेज करें परहेज के साथ दवाई खाने से दवाई के पूरे रिजल्ट आते हैं अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो थेंक यू